Hello friends, welcome back to my YouTube channel sr Sachin sr। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और काफ़ी सारे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं वो हमसे जुड़ चुके हैं, तो बहुत बहुत उनका धन्यवाद। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज काफ़ी अच्छा टॉपिक जो कि मैं आप लोगों के साथ लेकर के आया हूँ। बहुत सारे इलेक्ट्रिक स्कूटर्स में प्रॉब्लम आती है एलसीडी की, तो एलसीडी के रिगार्डिंग आज हम लोग टॉपिक पे बात करेंगे कि आप किसी भी electric scooter में एलसीडी को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं और एलसीडी की पूरी वायरिंग देखेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास आया है एक okinawa praise मॉडल का एलसीडी मीटर, जो कि वायरिंग मोस्टली लोगों को वायरिंग में प्रॉब्लम्स होती हैं, तो वायरिंग आज हम लोग सिखाएंगे कि आप उसको कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। काफ़ी सिंपल सी वायरिंग है। अगर जैसे ही आपने मेरी वीडियो को देखा और समझ जाएंगे कि आपको कैसी वायरिंग इंस्टॉल करनी चाहिए, तो जब आप पूरी वीडियो को देखेंगे तो आपको पूरा डिटेल में समझ में आ जाएगा कि आपको मीटर अपना कैसे इंस्टॉल करना है, अगर कहीं पर भी कोई भी दिक्कत आती है तो कहाँ पे कितनी सप्लाई आती है, ये सारी चीज़ें जो है आपको आज पता चल जाएंगी। कि जो मीटर होता है वो काफ़ी आसान तरीके से इंस्टॉल किया जा सकता है। अगर आपने थोड़ा सा टेक्निकल जानकारी है आपके पास तो आप आराम से इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन मैं जो ये वीडियो बना रहा हूँ सभी लोगों के लिए है, जितने भी डीलर्स हैं, जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं हमारे, जिनको भी प्रॉब्लम्स होती है या फिर अन्य यूज़र्स हैं, उनके लिए, सभी लोगों के लिए मैं बता दूं कि आपको आसानी से इंस्टॉल करना आज इस वीडियो में आप पूरा सीखेंगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करिए। और बहुत सारे लोग वीडियो को देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। एक सब्सक्राइब से आपका कुछ भी नहीं जाएगा। हो सकता है कभी ना कभी एक ऐसी वीडियो मैं ले आऊँ जो आपके रिगार्डिंग काफ़ी मोस्ट हो सकती है। इस वजह से आप मेरे चैनल बता दूं कि मुझसे आपका फ्री में काम हो सकता है, इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली जो लेटेस्ट अपडेट है वो सबसे पहले आपके पास पहुंचे, कोई दिक्कत ना हो और सभी लोग हम लोगों से जुड़े रहें, जिससे कि काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलने वाला है उनको। electric scooter की मार्केट आ रही है और स्कूटर की रिपेयरिंग अगर सीखना है या फिर जानना है तो आप चैनल से जुड़े रह सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आप देख पाएंगे ये okinawa praise मॉडल का ये मीटर है और ये काफ़ी दिखने में कूल एंड डिसेंट है और इसका जो लुक है वो भी काफ़ी अच्छा है।
मेरे पास ये जो मीटर मिलता है ये सभी इलेक्ट्रिक स्कूटर्स में मतलब लग सकता है, okinawa praise में भी लग सकता है, या फिर कोई अन्य यूज़र जो कि okinawa praise मॉडल के तरीके गाड़ी यूज़ कर रहा है तो उसमें भी लग सकता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये सी वाई गोल्ड कंपनी की तरफ से आ रहा है ये मीटर, और हो सकता है कि उम्मीद करूँगा कि ये सभी टाइम आपको उपलब्ध मिले। तो सबसे पहले आपको ये वाला जो पेंच स्क्रू है इसको खोलना होगा। इस स्क्रू को खोलने के बाद आपको मैं बता दूं कि साइड से यहाँ पे ये जो लॉक्स लगे हैं इनको निकालना होगा कुछ इस तरीके। और फिर यहाँ पे आपको कुछ छोटी सी एलसीडी का नज़ारा देखने को मिलेगा जो कि आप देख पा रहे होंगे। ये जो एलसीडी है और ये जो वायरिंग है ये सारी कहाँ पर जाएंगी और कहाँ पे इंस्टॉल होंगी ये आपको बताऊंगा फुल डिटेल में रिव्यू। और सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो मीटर है आप खुद यहाँ पर देख पाएंगे 48 वोल्ट से ले करके 72 वोल्ट तक का ये काम करता है और 60 वोल्ट पे भी काम करता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर 48 volt, 60 volt and 72 volt performance create करता है। अब मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे चिप लेवल पे है, बहुत सारे लोग मीटर ख़रीद लेते हैं लेकिन उसकी जो रीडिंग है वो शो नहीं करती है। रीडिंग शो करने का कारण मैं आपको बता दूं कि उसके अंदर की जो आईसी होती है, ये जो आईसी लगी हुई है, ये आईसी आपके जो ओडोमीटर होता है उसको सेव करने का काम करता है। बहुत सारे मीटरों में ये जो ओडोमीटर की आईसी है ये नहीं लगी रहती है, केवल ओडोमीटर बनाया जाता है, स्पीड डिटेक्ट करता है लेकिन सेफ नहीं होता है। मेरे पास ऐसे कई सारे मीटर जो कि मैंने आफ्टर मार्केट से ख़रीदे लेकिन वो सक्सेस नहीं हुए। सक्सेस का मतलब कि जैसे ही हम लोग उसको लगाते हैं तो वो परफॉर्मेंस तो करते हैं गाड़ी में, उस पर हम डिटेल में वीडियो बनाएंगे और उस पर बाद में बात करते हैं। तो चलिए जो चीज़ अभी मेरे सामने है पहले उस पर बात कर लेते हैं। और अगर आपको इसको पूरा निकालना हो तो आप कुछ इस तरीके खींचेंगे तो ये निकल आएगा। तो आप देख पा रहे होंगे आगे से कुछ इस तरीके ये डिस्प्ले डिज़ाइन करी गई है। यहाँ पर आपको 1 2 3 4 गियर देखने को मिलते हैं, रेडी का ऑप्शन और डबल साइडेड इंडिकेटर। और यहाँ पर आपको ये आपका हेडलाइट का दे रखा है और यहाँ पर आपको स्पीड मीटर है, ये स्पीड शो करता है, ठीक है। यहाँ पर बैटरी इंडिकेटर, ये है motor signal, accelerator signal, ECU signal और ये ब्रेक सेंसर और ये आपका cruise control, parking mode, reverse mode और ये हैज़र लैम्प, ठीक है। ये ओडोमीटर होता है, ओडोमीटर सेव करता है अपनी रीडिंग को। तो और मैं आपको आगे बताना चाहूँगा कि अब इसकी एकदम डिटेल में बात कर लेते हैं और वायरिंग की बात कर लेते हैं। तो वायरिंग चलिए हम लोग लगाते लगाते सीखते हैं तो ज़्यादा हम लोगों को डिटेल में समझ में आएगा। तो हम लोग ले आते हैं एक सबसे पहले बैटरी, जो कि मैं लाऊंगा बहत्तर वोल्ट की बैटरी, और बैटरी के साथ इसको जो है इंस्टॉल करके आपको चला के दिखाऊंगा। तो आप जुड़े रहिए मेरे चैनल पे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो सबसे पहले आपको किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी मैं वो बता दूं। आपको एक मल्टीमीटर ले लेना होगा और एक मीटर ले लेना होगा। ये है मल्टीमीटर और ये एक मीटर। एक ये वायर कटर ले लेना होगा और एक ये 12 वोल्ट की सप्लाई ले लेनी होगी, जो कि आपको देख पा रहे होंगे 12 वोल्ट एक एम्पियर की सप्लाई ले लिया है मैंने। इसको अपने प्लग में प्लग इन कर लेना होगा और यहाँ पर एक 72 वोल्ट की बैटरी ले ली है। तो सबसे पहले आपको एक इस तरीके का कनेक्टर भी ले लेना होगा, इस तरीके का एक कनेक्टर ले लेना होगा। इसमें मैं आपको बता दूं कि डायरेक्ट आपको इंस्टॉल नहीं करना होगा, क्योंकि अगर ये दोनों अगर टर्मिनल आपके आपस में टच हो जाते हैं तो आपको बैटरी में प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। इस वजह से मैं आपको बता दूं कि नॉर्मली तरीके से जैसे जैसे मैं दिखा रहा हूं आपको वैसे ही वैसे आपको करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको जो ये जो मीटर है इसमें आपको यहाँ पर देख पा रहे होंगे डीसी प्लस लिखा दिखाई दे रहा होगा, डीसी प्लस लिखा दिखाई दे रहा होगा, मतलब कि यहाँ पर बैटरी का प्लस पॉइंट टच कराना हो और उसके बगल में माइनस पॉइंट टच कराना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले क्या करना होगा, आपको दो तार इसमें से निकाल लेने होंगे आपको, कुछ इस तरीके, जैसे मैं इसको निकाल रहा हूँ ऐसे ही आपको निकालने हैं। कुछ इस तरीके से वायर को बाहर निकाल लेंगे खींच करके। अब क्या करना होगा, बैटरी का जो टर्मिनल था ये वाला, इसको हम लोग इसमें अटैच कर देंगे, प्लस वाले में प्लस वाले को और माइनस वाले में माइनस वाले को। तो ये देखिए कुछ इस तरीके का आपको फंसाना है। तो इसको फंसाने के बाद हमको यहाँ पर टेप लगाना है प्लस पॉइंट पे, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक पॉइंट है वो है प्लस। तो इसको हम लोग इस पर टेपिंग कर लेंगे।
अब इसको इसमें हम लोग इंस्टॉल करेंगे। ये जो रेड वाला पॉइंट है आप देख पा रहे होंगे, रेड वाले पॉइंट में मैंने इसको आराम से इंस्टॉल कर दिया है। अब ये जो ब्लैक वाला पॉइंट है ना, इसको हम लोग इसमें छुआएंगे। तो आप देख पा रहे होंगे मीटर पूरा ऑन हो गया है, लेकिन यहाँ पर मीटर अभी कोई भी परफॉर्मेंस नहीं क्रिएट कर पाएगा। और यहाँ पर आपको 71 वोल्टेज देखने को मिलेगी, 71 वोल्टेज। और ये वोल्टेज भी डिटेक्ट करता है कि मतलब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे वोल्टेज भी दिखाएगा और यहाँ पे किलोमीटर भी आपका। तो सर जी कितना बढ़िया हो जाएगा अगर आपके साथ वोल्टेज भी साथ साथ दिखे कि अगर मेरी बैटरी का वोल्टेज कितना है और मेरी बैटरी का कट ऑफ पॉइंट कितना है और मेरी बैटरी फुल चार्ज कितनी होती है। तो यहाँ पर ये भी इसमें सिस्टम दे रखा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे मैंने अभी केवल दो वायर कनेक्ट करी है, जो कि आप देख पा रहे होंगे, केवल और केवल दो वायर कनेक्ट करी है, एक रेड वाली कनेक्ट करी है और एक ब्लैक वाली कनेक्ट करी है। तो ये दोनों वायर जो है आप जैसे ही कनेक्ट करेंगे तो आपका जो मीटर है वो ऑन हो जाएगा। और मीटर ऑन होने के बाद आपको क्या करना है तो चलिए देखते हैं, एक बार फिर से हम लोग शुरू करते हैं। तो ये जो कुछ कनेक्शंस हैं इनको अगर हम लोग 12 वोल्ट की प्लस पॉइंट की सप्लाई देते हैं तो ये तुरंत जो है एक्टिव हो जाते हैं। तो कनेक्शन को टच करते हैं और एक बार चेक करते हैं। ये देख पा रहे होंगे ये अपर डीपर का कनेक्शन है। उसके बाद यहाँ पे जो ये वाली वायर है वो इंडिकेटर का कनेक्शन है, यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप। जो ब्लू वायर थी वो आपकी डीपर की है और ये जो हल्का आसमानी कलर की वायर थी ये आपकी इंडिकेटर की है और ये जो आपकी पिंक कलर की वायर थी ये भी आपकी इंडिकेटर की है और ये जो आपकी वायर है ये सिग्नल वायर है, ठीक है। और ये जो वायर है आपकी, इसको टच करते हैं तो ये देख पा रहे होंगे ओडोमीटर काम करने लगा है, मतलब कि आपका जो स्पीडोमीटर है वो काम करने लगता है जब आप सप्लाई इसमें डालते हैं 12 वोल्ट की। ये देखिए जैसे ही आप इसमें टच करेंगे तो ये सप्लाई 12 वोल्ट प्लस पॉइंट डालना होगा आपको। ये देखिए सप्लाई काम आपका जो इसमें केवल 12 वोल्ट आ रही है तो इस वजह से ये 12 की ही स्पीड चल पाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, अगर थोड़ी देर तक आप छुआए रखेंगे तो इसमें जो नीचे आपका ओडोमीटर है वो भी वर्क करने लगेगा।
जैसे ही अगर आप किसी कंट्रोलर से इसकी वायरिंग जब अटैच करेंगे तो यहाँ पर ये सारे सिग्नल काम करने लगेंगे। और <clears throat> मैं आपको बता दूं कि ये अभी बहत्तर वोल्ट पे कनेक्शन है। अगर इसको साठ वोल्ट में कन्वर्ट करना होगा तो हम उसको यहाँ से डिस्कनेक्ट करना होगा। ये जो ब्लैक कलर के दो वायर दिख रहे थे आपको, इसको डिस्कनेक्ट करेंगे तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे ये अब इकहत्तर वोल्टेज पे।
I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you.